शरीर माध्यम खलूधर्म साधनम एक स्वस्थ तन में ही स्वस्थ मन वज्जागरित आत्मा का निवास होता है। इसी तथ्य की शिलापट पर संस्थान ने अपने प्रांगनों में आयुर्वेदिक फारमेसी एवं आउशधालें का निर्मान किया। इन आउशधालें में रोगी तरह तरह की उपचार सेवाएं और सुविधाएं प्राप्त करते हैं। फारमेसी में विशुद रूप से वैदिक क्रंथों में दर्ज प्राचीन पद्धतियों के आधार पर आयुर्वेदिक आउशधियां बनाई जाती हैं। अपने प्रांगनों से बाहर हम अनेकानेक निशुल्क स्वास्ते शिविर भी आयोजित करते रहे हैं। इन शिविरों के लिए हमने हमेशा चुने हैं समाज के पिछडे और सुविधाहीन शेत्र। इंसानियत से महक्ती इन छावनियों में बीमार जनता उमढ़ कर आती हैं और हमें अपनी इबादत करने का सुनहरी मौका प्रदान करती है। तरह तरह की चिकित्सा और दवाईयां यहां निशुल्ख प्रदान की जाती हैं। अभियान के तहट आयोजित रक्तदान शिविरों में श्री महराज्य के भगवाधारी शिशियों एवं कारेकरताओं की ऐसी बेंत कतारें देखने को मिलती हैं। मानो, सब में मानवता की वेदी पर अपना रक्त चड़ाने की होड सी लगी हो। हमारे इस ग्रामीन स्वास्तिय अभियान से रूबरू होकर दिल्ली की मुख्य मंत्री साहिबा श्रीमती शीला दीक्षित जी के गदगद उदगार कुछ यू थे। दिल्ली की जनता की ओर भिषेशकर देहार की जनता की ओरूठ तर्के जो कि संस्थानिका जो अभियान स्वास्ति के बारे में चलाया जा रहा है उसका धन्य वाद नाता है। क्यो काम संट्राग नहीं कर पाती है वो आप कर रहे है।